Hello everyone, welcome back to our channel. तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं Aceclofenac SP tablets के बारे में, पूरी जानकारी जानेंगे, पूरी इन्फॉर्मेशन जानेंगे। तो इसी वीडियो में इन टैबलेट के बारे में हम आपको बताएंगे कि आपको किस किस टाइम इनको खाना चाहिए, इसके क्या क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं और ये किस प्रकार की डिजीज़ में, बीमारियों में काम आती है। तो वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो वीडियो को पूरा देखिए और हमारी वीडियो आपके लिए किसी भी तरीके से हेल्पफुल रहती है, मददगार साबित रहती है, तो प्लीज़ जाकर अपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें अपने दोस्तों में या फैमिली मेम्बर्स में। तो जैसे मैंने आपको बताया, हमारे पास आज जो है वो है Aceclofenac SP tablet है। तो ये आपको आफ्टर मार्केट ईजिली मिल जाती है। अगर आपको इस नाम से ये नहीं मिलती है, अगर आपको इस नाम से नहीं मिलती है मार्केट में, तो आप इसका जो साल्ट मिलता है आपको देखने के लिए ऊपर देख सकते हैं, जिसमें आपको Aceclofenac, paracetamol, Serratiopeptidase आपको इसके अंदर देखने के लिए मिल जाता है। तो ये जो है इस नाम से भी आप इसको मार्केट में ले सकते हैं, परचेस कर सकते हैं। तो ये जो आपको इसके अंदर साल्ट, कॉम्पोजिशन, फार्मूला, ड्रग देखने के लिए मिलता है, ये आपके काम करता है। ये जो आपको देखिए Aceclofenac है, आपको इसके अंदर हंड्रेड एम जी में मिलता है, paracetamol तीन सौ पच्चीस एम जी में और सेरेपिटास आपको इसके अंदर देखने को मिलता है टेन एम जी में। तो ये जो आपके वर्क करता है, एसिलॉक करता है आपके जैसे कि शरीर में दर्द होना, किसी प्रकार का, पीठ में, कंधे में, सिर में, घुटनों में या आपके किसी प्रकार का दर्द होता है, ये उसको ख़त्म कर देता है। आपको इसके अंदर सेकंड जो फार्मूला मिलता है, जो कॉम्पोजिशन मिलता है, वो मिलता है paracetamol. ये आपको देख सकते हैं तीन सौ पच्चीस एम जी में इसके अंदर देखने के लिए मिल जाता है। तो ये जो paracetamol है ये आपके काम करता है जैसे कि आपको बुखार हो जाना, ये आपके बस बुखार में काम आता है। और आपको जिसके अंदर तीसरा साल्ट जो मिलता है ये आपके जैसे कि सूजन हो जाती है तो ये उसमें हेल्प करता है। ये मान लीजिए आपको मैं बता दूं किस प्रकार की सूजन में ये काम करता है। जैसे कि आपके कहीं पर चोट लग गई है, गुम चोट लग गई है, आपके मोच आ गई है या आपकी हड्डी में बाल आ गया है, ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम होने से अगर आपके सूजन आ जाती है आपके, तब ये आप ले सकते हैं। आपके शुगर में या वैसी किसी भी अगर अदर डिजीज़ के डिजीज़ से अगर आपके सूजन आ रही है आपके शरीर में, तो ये वर्क नहीं करेंगी। ओके, तो ये जो तीनों मिलकर आपके शरीर में वर्क करती हैं, दर्द, बुखार और सूजन में ये काम करती है टैबलेट। जो तीनों आपको इसके अंदर एक टैबलेट के अंदर जो साल्ट कॉम्बिनेशन देखने के लिए मिल रहे हैं वो आपके दर्द में, बुखार में और सूजन में काम आते हैं। किसी भी प्रकार का आपका दर्द हो, कंधे का, सीने का, बैक पेन हो या आपके घुटनों का, कहीं का भी अगर आपके दर्द हो रहा हो, उसको ये ठीक कर देंगी। तो अब इसके हम कुछ साइड इफ़ेक्ट के बारे में भी जान लेते हैं। जो इसके साइड इफ़ेक्ट हैं वो हैं, ये आपके जो गुर्दे होते हैं ये गुर्दों पे इफ़ेक्ट करती हैं, मतलब कि ये गुर्दों को बेकार कर देती हैं। तो इसका आपको ज़्यादा जो है, ज़्यादा आपको इसका यूज़ नहीं करना चाहिए। जैसे कि आप रेगुलर बेसिस पे पूरे मंथ खा लेंगे इसे तो सही नहीं रहेगा, आपके गुर्दों पे इफ़ेक्ट कर सकती है, आपके गुर्दों को ख़राब कर सकती है टैबलेट। अगर आप इसको जैसे कि एक महीने रेगुलर खा रहे हैं, रेगुलर बिल्कुल भी आपको नहीं खाना है। जैसे कि आपके दर्द होता है दो, ये मान लीजिए इतनी बेस्ट पेन किलर है ये आपके जैसे कि एक से दो दिन के अंदर अंदर आपका जो भी दर्द होगा वो ख़त्म कर देगी। ये मान लीजिए अगर आपके मोच का दर्द या आपके मतलब कि जैसे हट मतलब कि मोच आ गई, उसमें बाल आ गया है, तो ऐसा दर्द हो रहा हो तो ये जल्द से जल्द उसको ठीक कर देगा। बट आपको इसका मैंने बताया लॉन्ग टर्म यूज़ नहीं करना। और एक इसका और साइड इफ़ेक्ट है, जैसे कि अगर आप इसको गैस के कैप्सूल के संग या दूध के संग नहीं लेंगे तो आपके सीने में जलन हो सकती है। तो अब इसके हम मतलब कि डोजेज़ के बारे में भी जान लेते हैं, आखिरकार आपको इसको किस तरीके से खाना चाहिए। तो जैसे मैंने आपको बताया, इस टैबलेट को एक टैबलेट और एक कोई गैस की टैबलेट इसके संग लेनी चाहिए आपको, क्योंकि अगर आप इसके संग कोई गैस की टैबलेट नहीं लेंगे, या तो आप इसको दूध के संग खा लीजिए या गैस की टैबलेट के संग। अगर आप नहीं खाएंगे अगर दूध के संग या उस गैस की टैबलेट के संग, तो आपके सीने में जलन हो सकती है, गैस बन सकती है आपको। इस बात का आप ध्यान रखें। जैसे कि अगर आप ताज़ा पानी से खा रहे हैं तो आप एक टैबलेट ये लीजिए और एक कोई गैस का कैप्सूल ले लीजिए, ओमिप्राजोल, पेंटाप्राजोल, रेबिप्राजोल, कोई सा भी आप ले सकते हैं। और अगर आप कैप्सूल के संग नहीं खाना चाहते हैं तो एक टैबलेट लीजिए और दूध के संग खा लीजिए, तो आपके सीने में जलन या गैस नहीं बनेगी।